टू, हिंदी ग्लास्टवार्ड, भालू ने खेली फुटबल, सद्धियों का मौसंता, सुबा का वक्त, चारो और कहरा ही कहरा, एक शेर का बच्चा सिमात कर गोल मटोल बना जामून के पेर के नीचे सोया हुआ था, इधर भालू साहब शेर पर निकल तो आय थे, लेकिन सोचा, अहा फुटबल, सोचा चलो, इस सिफ खेल कर कुछ गर्मी हासिल की जाए, अब देखाना तब, भालू जी ने पेर से उचल दिया शेर के बच्चे को, बच्चे को, हरबरी में शेर का बच्चा दहरा और फिर पेर के एक डाल पकर ली, मगर डाल तूटके भालू साह अब जल्दी ही मामला समझ गए, पच्चता आए, लेकिन अगले ही पल दौर कर फूर्ती से दोनों हाथ बढ़ाए, और शेर के बच्चे को लपटले, अरे ये क्या, शेर का बच्चा फिर से उचलने के लिए कह रहा था, एक बार फिर भालू दादा ने उचला, दो बार, तीन बार, फिर चार बार बार ये ही होने लगा, शेर के बच्चे को उचलने में मजा आ रहा था, भालू परंद भालू थक कर परिशान हो गया था, ओ, किस आफस में, किस आफस में आफसा, बार भी बार उचलते ही भालू ने घर के और दोर लगाई, और गायब हो गया, अ शेर के बच्चे पर बरस पड़ा, डाल तोड़ दी पेर की लाव हरजाना, शेर के बच्चे ने कहा जरा ठीक तो हो लू, माली ने कहा ठीक है, मैं अभी आता हूँ, माली ने माली के वहां से जाते ही शेर के बच्चा भी नौदो ग्यारा हो गया, उसने सोचा जान बच्ची तो लाकुपार